हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। यह घटना चक्र साइंस का डिस्कशन है और आज का टॉपिक है चालकता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले चालकता के बारे में डिस्कस करेंगे, इसके बाद इस पे आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों का एनालिसिस करेंगे। देखिए, किसी पदार्थ के परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन नाभिक के समीप के कक्षाओं में होते हैं वे नाभिक के धन आवेश के द्वारा प्रबल आकर्षण बल से बंधे रहते हैं, परंतु नाभिक से दूरी वाली कक्षाओं के इलेक्ट्रॉन पर यह बहुत कम होता है और इन बाह्य इलेक्ट्रॉनों को इनके स्थान से आसानी से हटाया जा सकता है। इनमें से अनेक इलेक्ट्रॉन अपने परमाणुओं से अलग होकर पूरे पदार्थ में, यानी जो परमाणुओं के बीच के रिक्त स्थान है, यादृच्छिक गति यानी अनियमित गति या यादृच्छिक गति कह सकते हैं, मतलब कि करते रहते हैं। इन्हें मुक्त इलेक्ट्रॉन या फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं अथवा चालक इलेक्ट्रॉन भी कहते हैं। ये इलेक्ट्रॉन ही आवेश को पदार्थ में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं। अतः किसी ठोस पदार्थ की विद्युत चालकता उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है। धातुओं में यह संख्या बहुत अधिक होती है और इसी कारण धातुएं विद्युत की अच्छी चालक होती हैं। चांदी जो है विद्युत का सबसे अच्छा चालक है, उसके बाद तांबा, सोना और एल्यूमिनियम है। वैद्युत चालन धातुओं के अतिरिक्त कुछ द्रव और गैसों में भी होते हैं। धातुओं में वैद्युत चालन इलेक्ट्रॉनों के चलने से होता है, जबकि द्रव और गैसों में यह धन और ऋण आयनों के चलने से होता है। गैसों में वैद्युत चालन एक निश्चित दाब परास यानी जो लगभग 10 मिलीमीटर से 10 के पावर माइनस तीन मिलीमीटर जो है पारा में ही होता है। दाब की उच्च सीमा से ऊपर और निम्न सीमा से नीचे जो है आ, गैस विद्युत की जो है कुचालक होती है। ध्यान रखिएगा, जो परास है इसको ध्यान में रखना है। अचालक किसे कहते हैं? देखिए, जिन पदार्थों में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या बहुत ही कम अथवा शून्य होती है उनमें आवेश का प्रवाह संभव नहीं होता है और अतः वे पदार्थ जो होते हैं विद्युत के अचालक यानी बैड कंडक्टर और जो है इंसुलेटर्स होते हैं। अर्धचालक क्या है? देखिए, अर्धचालक कुछ ऐसे पदार्थ हैं जिनकी वैद्युत चालकता अचालकों की अपेक्षा बहुत अधिक परंतु चालकों की अपेक्षा बहुत कम होती है, इन्हें अर्धचालक कहते हैं। इसके बाद है, जैसे आप अर्धचालक के संदर्भ में जो एग्जाम्पल दिया गया है, जैसे सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, सेलेनियम है, कार्बन आदि। इन पदार्थों के जो विशेषता है वह यह है कि इनका ताप बढ़ने पर इनकी प्रतिरोधकता जो है मतलब घटती है, अर्थात इनकी प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है और इस प्रकार और चालकों की चालकता पर ताप का प्रभाव चालकों के विपरीत होता है।
अतिचालकता क्या है? कुछ पदार्थों में ताप तथा प्रतिरोधकता के बीच एक असामान्य संबंध देखा जाता है। जैसे जैसे पदार्थ ठंडा किया जाता है, पदार्थ की प्रतिरोधकता शुद्ध धातुओं की भांति धीरे धीरे घटती जाती है, परंतु एक विशेष ताप के नीचे ठंडा होने पर प्रतिरोधकता बहुत तेजी से घटकर शून्य हो जाती है। जैसे पारे की प्रतिरोधकता 4.2, अ, जो है के ताप पर अचानक शून्य हो जाती है और इस घटना को अतिचालक या अतिचालकता कहते हैं। ठंडा किए गए पदार्थ को अतिचालक यानी सुपर कंडक्टर कहते हैं। यह घटना जो है अति निम्न तापों पर ही होती है, 10 के से 0.1 के तक, ठीक है। और वह ताप जिस पर प्रतिरोधकता अचानक शून्य हो जाती है उसे हम संक्रमण ताप कहते हैं, जो विभिन्न पदार्थों के लिए भिन्न-भिन्न होता है। अतिचालकता का गुण सभी पदार्थों में नहीं पाया जाता है। जो पदार्थ सामान्यतः सुचालक हैं, जैसे तांबा, चांदी, सोना, लिथियम, सोडियम, उनमें वन के से भी छोटे जो है भिन्न तक के नीचे ताप पर भी अतिचालकता का गुण नहीं पाया जाता है। इसके विपरीत कुछ धातुएं और मिश्र धातुएं भी हैं, जैसे कि टंगस्टन, कैडमियम, एल्यूमिनियम, टीन, सीसा, ठीक है। इनका जो है आप, आ, मतलब कि जो, आ, मतलब कि जो परास है जीरो दशमलव जीरो एक के, जीरो दशमलव फाइव सिक्स के, वन पॉइंट वन नाइन के, थ्री पॉइंट सेवन के और सेवन पॉइंट टू के तापों पर जो है अतिचालक अवस्था में होते हैं। अतिचालक पदार्थों के कई उपयोग हैं, जैसे ऊर्जा को वैद्युत तारों में बिना किसी प्रतिरोधात्मक ह्रास के भेजा जा सकता है तथा संग्रहित भी किया जा सकता है। पावर कंपनी जब मांग, अ, कम होती है पावर कंपनी का, तो वैद्युत उत्पादित करके अतिचालक रिंगों में जो है संग्रहित कर सकती है, जिसे अधिकतम, अ, मांग के दौरान दे सकते हैं। दूसरा इसका जो, अ, उपयोग है, अतिचालक वैद्युत चुंबकों से प्रबल चुंबकीय क्षेत्र जो है उत्पन्न किया जा सकता है, जिसे साधारण वैद्युत चुंबक उत्पन्न नहीं कर सकते, ठीक है। इस पे आधारित जो पहला प्रश्न पूछा गया है, अतिचालक का लक्षण क्या है? अब बताइए, अतिचालक का लक्षण है शून्य पारगम्यता। सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया है। विद्युत चुंबकत्व के संदर्भ में पारगम्यता किसी पदार्थ का वह गुण है जो उस पदार्थ में चुंबकीय क्षेत्र स्थापित किए जाने में उस पदार्थ के द्वारा प्रदर्शित, अ, जो है सहायता की मात्रा बताता है। इसे ग्रीक, अ, वर्ड जो है म्यू से प्रदर्शित करते हैं। ध्यान रखिएगा, म्यू के द्वारा जो है इसे इंडिकेट किया जाता है। पूर्ण अतिचालक की पारगम्यता जो होता है शून्य होता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन है, अतिचालकता किस तापमान पर अत्यधिक आर्थिक महत्व की हो सकती है जिससे लाखों रुपए की बचत हो? सही जवाब होगा सामान्य तापमान पर, सी ऑप्शन। अतिचालक यानी सुपर conductivity की अवस्था में धातुओं का तापमान शून्य डिग्री केल्विन के लगभग रहता है, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग बराबर है, मतलब कि मतलब कि इसी के लगभग रहता है। यह ताप जो है भिन्न भिन्न धातुओं के लिए भिन्न भिन्न होता है और इस तापमान को प्राप्त करना काफी मतलब व्ययसाध होता है, ज्यादा खर्चीला होता है। यदि अतिचालकता का गुण सामान्य तापमान पर प्राप्त किया जा सके तो इसे बहुत धन की जो है बचत होगी, इसमें मतलब कि कम व्यय होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, किसी अतिचालक के द्वारा प्राप्त अधिकतम ताप होता है कितना? तो 133 केल्विन। कैसे? वायुमंडलीय दाब पर किसी अतिचालक के द्वारा प्राप्त जो अधिकतम ताप है 133 केल्विन है। अधिकतम ताप वाला अतिचालक एक ऐसे सेरेमिक पदार्थ है जिसमें मरकरी, बेरियम, कैल्शियम और कॉपर और मतलब कि ऑक्सीजन शामिल है। फोर नंबर क्वेश्चन है, नौ आविष्कृत उच्च ताप अतिचालक है। सही जवाब होगा सिरेमिक ऑक्साइड। इसके बारे में डिस्कस किया है हम लोगों ने। अतिचालकता के दिशा में हो रहे खोज और अनुसंधान में सिरेमिक ऑक्साइड बहुत ही उपयोगी सिद्ध हुई है। मृत्तिका युक्त धातुओं पर ही जो है अतिचालकता के प्रयोग किए जा रहे हैं और इसमें सफलता भी मिली है। अतिचालकता युक्त मृत्तिकाएं थैलियम, बेरियम, कैल्शियम तथा कॉपर ऑक्साइड से युक्त होती है। फाइव नंबर है, अर्धचालक की चालकता प्राप्त होती है शून्य डिग्री केल्विन पर। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? तो डी ऑप्शन आपका सही जवाब है शून्य। ठीक है, क्वेश्चन, अच्छा इसमें जो एक दो पॉइंट है देख लीजिए। ऐसे पदार्थ, कैसे पदार्थ जैसे जर्मेनियम, सिलिकॉन, जिनकी विद्युत चालकता चालक और अचालक के बीच होती है उन्हें अर्धचालक कहते हैं। परम शून्य ताप पर अर्धचालक एक आदर्श अचालक यानी शून्य चालकता के भांति व्यवहार करता है। सिक्स नंबर है, एक अर्धचालक में विद्युत चालन होता है। ठीक है, बताइए, तो इलेक्ट्रॉन्स एवं होल्स दोनों के द्वारा, सी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं, तात्विक या प्राकृतिक। एक होता है क्या, तात्विक या प्राकृतिक अर्धचालक तथा बाह्य अर्धचालक। तो याद रखिएगा, तात्विक या प्राकृतिक अर्धचालक, दूसरा है बाह्य अर्धचालक। एक शुद्ध अर्धचालक जिसमें कोई अपद्रव्य न मिला हो निज अर्धचालक कहलाता है। और इस प्रकार शुद्ध जर्मेनियम एवं सिलिकॉन अपनी प्राकृतिक अवस्था में निज अर्धचालक है। इनमें वैद्युत चालन इलेक्ट्रॉन एवं कोटरों अर्थात होल्स दोनों की गति के कारण होता है।
सेवन नंबर क्वेश्चन है कि किसी अर्धचालक का प्रतिरोध गर्म करने पर क्या होता है? तो घटता है, बी ऑप्शन। देखिए, अर्धचालक ऐसे ठोस पदार्थ हैं जिनकी विद्युत प्रतिरोधकता चालकों से अधिक परंतु कुचालकों से कम होती है। अर्धचालकों की प्रतिरोधकता सामान्य ताप पर 10 के पावर माइनस टू तथा वन ओम के मध्य होती है। अर्धचालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने पर क्या होता है? कम होता है। तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो अर्धचालक का प्रतिरोध कम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, निकट अतीत में हिग्स बोसॉन कण के अस्तित्व के ससूचन के लिए किए गए प्रयत्न लगातार समाचारों में रहे हैं। इस कण की खोज का क्या महत्व है? तो बताइए, इसमें जो महत्व है, पहला है यह हमें यह समझने में मदद करेगा कि मूल कणों में संहति क्यों होती है। दूसरा जो है, यह निकट भविष्य में हमें दो बिंदुओं के बीच के भौतिक अंतराल को पार किए बिना एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक पदार्थ स्थानांतरित करने की प्रौद्योगिकी विकसित करने में मदद करेगा। तीसरा, यह हमें नाभिकीय विखंडन के लिए बेहतर ईंधन उत्पन्न करने में मदद करेगा। तो देखिए, इसमें जो सही जवाब है पहला वाला स्टेटमेंट यानी ए ऑप्शन। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए, इस ब्रह्मांड में दृश्यमान द्रव्य परमाणुओं और अणुओं से निर्मित हैं। जो इस ब्रह्मांड में कह सकते हैं जो दृश्यमान जो द्रव्य हैं परमाणु और अणु से निर्मित हैं। द्रव्यमान व भौतिक गुण है जिनमें इन कणों को ठोस रूपाकार मिलता है, ठोस रूप मिलता है। और उपपरमाण्विक कणों में द्रव्यमान की उत्पत्ति कैसे होती है, इसी तथ्य को समझने के लिए हिग्स बोसॉन कणों की जो है खोज का महत्व है। नाइन नंबर है, परम शून्य तापमान पर अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध हो जाता है। क्या? अनंत यानी संपूर्ण। ये ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। परम शून्य ताप यानी जीरो डिग्री, डिग्री केल्विन पर अर्धचालक की चालकता जो होती है शून्य हो जाती है और वे एक आदर्श जो है मतलब कि एक जो कह सकते हैं कि आदर्श अचालक के भांति व्यवहार करते हैं। इस ताप पर अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध अनंत हो जाता है। टेन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग होती है? वो है वो, वो मतलब इसका जो सही जवाब होगा जर्मेनियम। जर्मेनियम और सिलिकॉन ऐसे मुख्य पदार्थ हैं जिनका उपयोग अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में भी किया जाता है और इनकी विद्युत चालकता सामान्य ताप पर चालक एवं विद्युत रोधी पदार्थों की चालकता के मध्य होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग है? तो सही जवाब होगा जर्मेनियम।
क्वेश्चन नंबर बारह है, ट्रांजिस्टर बनाने के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त पदार्थ कौन सा है? तो सही जवाब होगा सिलिकॉन। ट्रांजिस्टर के निर्माण में सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसा अर्धचालकों का प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह, कथन ए, तड़ित चालकों को बनाने में लोहे की छड़ों की अपेक्षा तांबे की छड़ों को जो है वरीयता दी जाती है। कारण आर है, लोहे के तुलना में तांबा विद्युत का अधिक सुचालक है और वायुमंडलीय परिस्थितियों में सरलता से ऑक्सीकृत नहीं होता है। इसमें कौन सा सही जवाब है? तो ए और आर दोनों सही है, ए की व्याख्या जो है आर कर रहा है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तड़ित चालक देखिए एक धातु की चालक छड़ होती है जिसे ऊंचे भवनों की आकाशीय विद्युत से रक्षा के लिए लगाया जाता है। ये आकाशीय विद्युत आवेश से प्राप्त आवेश को जो है आ, मतलब सीधे पृथ्वी में भेज देते हैं और इस प्रकार इमारतों को नष्ट होने से बचाते हैं। तड़ित चालकों को बनाने में लोहे की अपेक्षा जो है तांबे की बनी छड़ को जो है वरीयता दी जाती है, क्योंकि तांबा जो है लोहे के तुलना में अधिक सुचालक है और वायुमंडलीय परिस्थितियों में सरलता से ऑक्सीकृत नहीं होता है। चौदह नंबर है तड़ित यानी बिजली चमकना। तड़ित से वृक्ष में आग भी लग सकती है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में क्या होता है, विद्युत ऊर्जा, बी ऑप्शन। बिजली या गड़गड़ाहट के साथ वाली जो आंधी है इसके दौरान उत्पन्न तड़ित में विद्युत ऊर्जा अत्यधिक मतलब बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक एनर्जी अत्यधिक मात्रा में होती है, जिसके कारण वृक्षों में आग लगने की संभावना होती है। पंद्रह नंबर है, निम्न में से कौन से अर्धचालक हैं? कौन से अर्धचालक हैं? तो सही जवाब है सिलिकॉन और जर्मेनियम, सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अर्धचालक युक्तियों के निर्माण में सिलिकॉन का सबसे अधिक प्रयोग होता है। पहले जर्मेनियम का प्रयोग व्यापक था, किंतु उसकी आ, मतलब उष्ण अति संवेदनशीलता के कारण सिलिकॉन ने इसकी जगह जो है ले ली है। क्वेश्चन नंबर जो है सोलह, निम्नलिखित में से कौन सा अर्धचालक है? आपको मालूम है कौन सा अर्धचालक है? तो जर्मेनियम। जर्मेनियम और सिलिकॉन ये दोनों जो है अर्धचालक पदार्थ हैं। ऐसे पदार्थ के प्रत्येक परमाणु के संयोजी इलेक्ट्रॉन अपने समीप के परमाणुओं के एक एक संयोजी इलेक्ट्रॉन के सहयोग से सहसंयोजन बंध की रचना करते हैं और पदार्थ क्रिस्टल का रूप ले लेता है। जर्मेनियम जो होता है चतुस्संयोजी तत्व है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में कौन अर्धचालक है? वह है आपका सिलिकॉन, बी ऑप्शन। कुछ पदार्थ ऐसे हैं जिनकी वैद्युत चालकता अचालकों की अपेक्षा बहुत अधिक परंतु चालकों की अपेक्षा बहुत कम होती है, इन्हें अर्धचालक कहते हैं, जैसे सिलिकॉन और जर्मेनियम आदि।
क्वेश्चन नंबर 18 है, भारत सरकार ने झामा के निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है क्योंकि उसमें जो है उसमें से ऐसी धातु या ऐसा तत्व निकल सकते हैं या निकाल सकते हैं जिसका उपयोग ट्रांजिस्टरों में होता है। वह निम्नलिखित में से कौन सा तत्व है? तो आपको मालूम है, सही जवाब होगा जर्मेनियम। झामा यानी जला हुआ कोयला, इससे जर्मेनियम तत्व, जो जर्मेनियम तत्व हैं निकाले जाते हैं जिनका उपयोग क्या होता है, ट्रांजिस्टर के निर्माण में होता है। ठीक है, तो आज का जो सेशन है अभी के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट सेशन में नाभिकीय भौतिकी से स्टार्ट करेंगे। तो आप अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram ग्रुप या Telegram चैनल को जो है ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है, प्लीज आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। तो थैंक यू।